नमस्कार आप देख रहे हैं गितानश टीवी प्रसुत हैं समाचार और दोनों छोटी बड़ी वहनों को जब कर थाना ले आए इधर प्रात जानकारी के नुसार मोटरसाइकल चालक मेराल थाना शेत्र के गाउं खोल रहा का बताय जा रहा है इधर सडक दुरखटना में गंभी रूप से खाल पलसर मोटरसाइकल चालक एव सोनपुर्वा निव इकराम खां के 20 वर्षे पुत्री रिजवाना खातून एम इनिंगे रिष्टेदार शकील खां 48 वर्ष दोनों मैदिनी नगर से इलाज करा कर अपने घर लोट रहे थे जबकि आदरगाउ निवासी रविंदर राम के 18 वर्ष की पुत्री अंश कुमारे भी घायल हुई है इन तीनों का इलाज इस्तानी रेफरल अस्पताल में डॉक्टर शमशेर सिंग के त्वारा किया गया इस समन्द में प्राप्त जानकारी के नुसार दुरगटना घटने के तुरन बात कमांडर संख्या जे एच चौदा ए शुने तीन दो पाच के चालक फरार हो गया चे के चालक मांचियाव की और से अपने घर साइड पर से चलते हुए अपने घर खोल रहा की और जा रहा था और कमांडर पर लदा समगरी के साथ सवारी गड़वा की और से मांचियाव होते भी बड़ी हा की और जा रहा था कमांडर तेज रफ्तार से चल रही थी और सीध मेट तकरा कर चुक गया मिलाप, मेडिकल सेंटर, मदर एंड चाइल्ड केर, शांति निवास स्कूल के नस्दीक, चिनिया रोड गर्वा, यहां स्त्री एवं प्रसूती रोग संबंधित सभी सुविधाएं उपलब्ध है यहां 24 गंटे इमर्जेंसी सेवा के लिए डॉक्टर्स मौजूद रहते हैं, विशेश जानकारी के लिए दिये गए नंबर पर संपर्क करें